अस्वालेकूम वीवर्स वेलकम बेक टू हमारी वेब स्मार्टफोन सीरीज तो टूड़े वी हैव ओपो ए 95 फॉर रिव्यू ये डेवाइज अभी रिसेंटली पाकिस्तानी मार्केट में लॉंच की गई है 42,000 के प्राइस टैग में तो आएए शुरू करते हैं ओपो की A सीरीज का एक नया फोन ओपो A 95 का रिव्यू ओपो A 95 का डिजाइन और बिल्ड कॉलिटी की बात करें तो ये फोन आपको प्लास्टिक बिल्ड में मिलता है यहां आपको रेनो ग्लो डिजाइन दिया गया है जो के इससे पहले आप ओपो की हाईर एंड सीरीज रेनो में भी देख चुके है ओपो A 95 दो स्टाइलिश कलर्स में लॉंच किया गया है ग्लोइंग रेन्बो सिल्वर और ग्लोइंग इस्टेरी ब्लैक फोन की हैंड फील बहुत अच्छी है फोन बहुत लाइट और स्लिम है डिस्प्ले पैनल की बात करें तो यहां आपको 6.43 इंचिस का एमुलेट पैनल मिलता है बैजिल्स यहां बहुत स्लिम है Content Viewing Experience भी डिवाइस का बहुत अच्छा है Colors काफी वाइबरेंट है यहां आपको 2400 x 1080 की resolution दी गई है और साथ ही 60 Hz का refresh rate भी मिलता है इंडोर और आउटडोर में बहुत असानी से आप mobile phone यूज़ कर सकते है Software Department की बात की जाए तो यहां आपको Color OS 11.1 दिया गया है based on Android 11 यहां आपको बहुत सारे customization के options भी मिल जाते है इस storage यहां आपको 128 GB की दी गई है जो के casual users के लिए काफी होती है Performance की बात करें तो OPPO A95 is powered by Qualcomm Snapdragon 662 that is paired with an Adreno 610 GPU and 8 GB RAM यह device OPPO RAM expansion technology के साथ आती है जहां आप 5 GB तक की RAM बढ़ा सकते है Gaming experience OPPO A95 का काफी decent है Even we have played some heavy title games like PUBG and Asphalt 9 Gameplay was smooth कोई heating issue face करने नहीं मिला बट कहीं कहीं frame drop जरूर face करने मिल सकते है Biometrics और security की बात करें तो यहां face ID और fingerprint दोनों ही option मिल जाते हैं यहां जो fingerprint sensor दिया गया है वो in-display fingerprint sensor है And these both functions perform quite fast and accurate Battery की बात करें तो यहां आपको 5000 mAh की बड़ी built-in battery मिलती है Which supports 33 watts of fast charging It takes around an hour to charge fully तो यह बड़ी 5000 mAh की battery आपका लंबे time तक साथ निपाएगी Camera की बात करें तो 48 megapixel का triple camera setup मिलता है जिसमें 2 megapixel का macro और 2 megapixel का depth sensor मौझूद है Along with 48 megapixel main lens जबके front पे 16 megapixel का selfie shooter दिया गया है Daylight में pictures का result काफी अच्छा है जहां आपको good amount of detail मिलती है Colors vibrant है और edge detection भी pictures में काफी अच्छी है यहां आपको ultra wide mode नहीं दिया गया But you can zoom up to 2x, 5x and up to 10x Selfies taken from Oppo A95 are good You can shot selfies with natural looking skin tone Video आप 1080 pixels की resolution में shoot कर सकते है Videos की quality काफी अच्छी है Even the details and colors are also good यहां आपको stabilization का भी option दिया किया है So guys, this is all for today Video पसंद आई हो तो like और share करें Channel को अभी तक subscribe नहीं किया तो कर लें और bell का icon दबाना ना भूले ताकि आने वाली नहीं वीडियो का notification आप तक timely पहुंच जाए Thank you for watching and stay connected to www.hamariweb.com